Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, स्कूल यानी विद्यालय समाज का लघु रूप है। सीधी सी बात है, विद्यालय सामाजिक पृष्ठभूमि में होता है, सामुदायिक केंद्र होता है। तो समुदाय से संबंधित जो भी कार्य हैं वो शिक्षकों को दोस्तों करने होते हैं। चाहे पल्स पोलियो अभियान हो, चाहे बच्चों को आयरन या डीवॉर्मिंग टेबलेट्स देना हो, शिक्षकों को करने होते हैं। शिक्षकों को करने चाहिए भी, क्योंकि आखिरकार ये बच्चे जो कि समाज से ही आते हैं, उन्हें शिक्षा दीक्षा देना, उन्हें स्वस्थ रखना शिक्षकों की जिम्मेवारी में आता है। लेकिन दोस्तों, परिषदीय स्कूलों के शिक्षकों ने खड़े कर दिए हैं हाथ और टीबी के मरीजों को गोद लेने से कर दिया इनकार। दोस्तों, गोद लेने की ज़रूरत कब पड़ती है? जब कोई असहाय होता है, जब कोई निराश्रित होता है, जब कोई अभावग्रस्त होता है, जब उसे सहायता नहीं मिलती, तब उसको गोद लेने की ज़रूरत पड़ती है। बेसिक एजुकेशन में इन दिनों दोस्तों गोद लेने का सिलसिला जारी है। विद्यालयों को जिला अधिकारी महोदय, मुख्य विकास अधिकारी महोदय, खंड विकास अधिकारी महोदय, खंड शिक्षा अधिकारी के अलावा तमाम शिक्षकों से ये अपेक्षा की जाती है कि वो अपने वेतन यानी अपनी तनख्वाह पे विद्यालय को संवारें, सुधारें। लेकिन दोस्तों, एक ऐसी बीमारी जो कि संक्रामक बीमारी स्वभाव में है, प्रकृति में है, शिक्षकों ने ऐसे जो मरीज़ हैं उनकी संक्रामकता को देखते हुए, न केवल उनकी संक्रामकता को देखते हुए बल्कि इस बीच जो कार्याधिक है उसको देखते हुए दोस्तों हाथ खड़े कर दिए। बात करते हैं दोस्तों जनपद प्रतापगढ़ से। जी हाँ दोस्तों, आपको ले चलते हैं जनपद प्रतापगढ़ की ओर और, बात हो रही है बेसिक शिक्षा विभाग ने टीबी रोगियों को गोद लेने से हाथ खड़े कर दिए हैं। शिक्षक नेताओं ने कहा है कि शिक्षकों के ऊपर पहले से ही विभाग का इतना काम लदा हुआ है कि उसे निपटाना भारी पड़ रहा है। टीबी रोगियों से मुलाकात करने से संक्रमण का खतरा भी बना रहता है, जो स्कूल के बच्चों के लिए मुसीबत का कारण बन सकता है।
प्राथमिक शिक्षक संघ के जिला अध्यक्ष श्री रमाशंकर शुक्ल और महामंत्री श्री विनय कुमार सिंह जी ने बीएसए को दिए गए ज्ञापन में कहा है कि बेसिक शिक्षा विभाग के अध्यापकों के पास पहले से ही DBT, BLO, MDM rapid survey की जिम्मेवारी है। टीबी रोगियों के पास जाने से संक्रमण का खतरा बना रहेगा और इससे स्कूल के बच्चे भी प्रभावित हो सकते हैं। ऐसे में उन्हें गोद लेकर देखभाल करना संभव नहीं है। जिला महामंत्री श्री विनय कुमार सिंह जी ने बताया कि विभाग के शीर्ष अधिकारियों को इस तरह के आदेश से बचना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, विभाग के जो शीर्ष अधिकारी हैं, जो आला अधिकारी हैं, उन्हें इस बात का भान होना चाहिए कि शिक्षकों के हाथ में बच्चों का भावी भविष्य है। शिक्षक जिस पुनीत पेशे में निमग्न हैं, उसका लक्ष्य, उसका उद्देश्य इतना पवित्र और इतना विराट है कि पहले शिक्षक उसी कार्य को संजीदगी के साथ करे। पेशेंट की देखभाल संबंधित परिवार और दोस्तों डॉक्टरों के भरोसे या डॉक्टर्स की जो टीम है उसके भरोसे छोड़ देना ज़्यादा अच्छा होगा, बनिस्बत इस बात के कि पेशेंट्स को, शिक्षकों को गोद लेने के लिए दबाव बनाया जाए या उन्हें प्रेरित किया जाए। आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें, अपने जैसे दोस्तों तक इसे साझा भी करें। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.